नमस्कार मैं बेद प्रकास सहयोगी जगजीत लोहट के साथ आपका हमारे चनल में हार दिक स्वाबिताया विनंदन है और इस वक्त मोजुद हम भीवानी में और आज आपकी मुलाकात कवाएंगे एक ऐसी सक्षियत से जो किसी प्रीटतिकी महताज नहीं है और उनका नाम है जन्नेता विजे सुमानी शिक्षा की छितर से वह कई दस्कों से जुड़े में है सामाजी की छितर से वह काफी समय से जुड़े में है और राजनेतिक छेतर से भी वो काफी समय से लगे वी हैं और रेवाडी विधान सभा से वो चुनाव भी लड़ते हैं और आज वो भीवानी में आए हैं किस कारण से भीवानी हैं उनसे बातचित करेंगे, मुलाकात करेंगे और कूछेंगे भीवानी आने का occasion किया रहा है सर नमस्कार जी से आने नमस्कार और सर कैसी है ठीक है बहुत बड़ी है शुब काम ना है आपके तो सर काफी बरसों के बाद भीवानी में आना हुआ अब भीवानी तो छोटी काशी है और लोग जैसे काशी को एक हमारे आजात्मिक स्तंब के रूप में जानते हैं तो अक्सर यहाना जाना रहता है राश्टी नवचेतना मंच के कुछ पुराने साथ्चिया रहते हैं और अब चुकी लोक्तंत्र पर्व लोक्षवा सुनाव दोहजार चोविस चल रहा है वैसे में राश्टी नवचेतना मंच का एक सलसला हमने पूरे देश में विशेश तोर पर हरियाना के दस लोक्षवा स्वाचेत्रों में लोगों को मतदाता जागरुपता भिहान दोहजार तोविस के नाम से हम मुखातिब होते हैं कल हमने दादरी के कुछ गाओं में कस्बे में और आज बिवानी में और कल रात को हमने मीडिया सेंटर में इंप्रुमेंटरस्ट के कारेले के पास वहां पर हमने रूबरु होए और हमने समिख्षा की कि यहां पर कितने लोग चुनाओं में लोग समागें पर्चासिप हैं और उनका कैसा कैसा मुकाबला है हम क्योंकि दक्षणी अरियाना से संबंध रखते हैं तो हमारी जो मूलवूत समश्चाएं हैं बाते हैं हम लोगों कहते हैं कि मतदान जरूर करना है कि मतदान इस वक्त देखिए 49 परसेंट तक आ गया इसका मतलब आप देश से जर्दा लोगों का मो भंग हो गया चुनावी राजनीती से कारण लोगों का राजनीती और राजनेताव के प्रति उदास इंता ऐविश्वास यह जो हलात हैं यह प्रजात तंतर के लिए बहु होता है लोग प्रजात अंतर से भाग जाएंगे इसका मतलब लोग मानस और मन से प्रजात अंतर में यकीन नहीं करते हैं आज यह जो हालात हैं क्यों होगे कि धूट के आधार पर जातिवाद के आधार पर गुटवाजी के आधार पर लोग राजनीती करने लगते हैं पर भी कई वर्शांसद बने हैं, एक एक व्यक्ति बने, एक एक परिवार के लोग बने हैं, ऐसे में एक नए लोगों को मुखका मिलना चाहिए, और लोगों को मतदान करना चाहिए, जैसे एक विशय एड़क्शन हिर्याना का चर्चा में लाओंगा, वह जैसे एस्वाईल नहर है, एस्वाईल नहर का देखिया आप तीन बार हिंदुस्तान के सुप्रिम कोट ऑफ इंडिया ने, तीन बार ये बात कहिए, कि भार सरकार इस पर अपने संसादनों को इस नहर को बनवाए जो पंजाब में बाक्की है, अब उस पर कौन करेगा कारवाई, कौन अगव इस वाईल मुद्दा नहीं है, एस्वाईल एक पानी का विशह है, जो कि दिवानी दादरी, रेवाडी, गुडगावा और फरिदाबाद के लोगों की पानी की जोड़त है, हमारे चेत्र में रिवाडी जी लें में तो कुछ जगए, पर डार्क जोन डिकलेर कर दिया, लोगों को बोरिंग करने के लिए सासन पर सासने मना कर दिया, और जो हमारा पानी का बठवारा है, वो भी सम मैंने राव इंदर जी सिंग को कहा, टेलेफोन पर, ते लिए आप चोधरी धर्मबीर सिंग को और कृष्ण पार गूजर मंत्री को लेका, मैं इंदर मोती जी से बिलो और बात करो, क्योंकि कई बार सुप्रीम कोट हमारे हक में ये बात कहे चुका है, हमने इस बारे में र मांदोलन था, तो उसको मंत्री थे, नरिंदर सिंग्तोमर, उनको सब को गापन दी है, लेकि जन तक जन परती नहीं बात को आगे बढ़ाएंगे, तो बात गों हो जाती है, और ये मुद्दा नहीं है, ये जुरूर्त है. सर, बीजेपी और कांगरेस को, अपर टिपनी के तोर पर कैसे तोर रहे हैं आप, किस तरह तोर रहे हैं तराजी बताईए आप. लेकि भारती जनता पार्टी ने दस साल राज कर लिया, और भारती जनता पार्टी के जो चत्रप हैं, उन लोगों ने जिस धंका कारिय शेली अपनाया, वो अपने आपने प्रसंट्चे में लगाता है, चाओ युवाओं की बात रही, अगनी वीरियोगना की बात रही, च जबाओं से गुजरता हुआ आएगार फिर इसको लागू करेंगे, जबकि इस वक्त लिजा लागू किया जा सकता था, जहां पर दारातीन सब्तर हटा दी गई, काम मंदिर का बड़ा विशे था, सुप्रीम कोर्ट के दुवारा से हो जा लिया गया, देश को चारों तरफ जोड़ दिया गया, ये सराणिये काम रहे, लेकिन आप महेंगाई पर बात करने को तियार नहीं, आप विरोजगारी पर बात करने को तियार नहीं, आप हर समय एक ही वाशा एक ही धprise, ये हर्याना कम सकम इस बात को पसंद निदधर था, आप किश मत्री से देख रहे हैं यह भजाई में हैं या पर इनको मुझे लार्ज दिया जा रहा है देखिए जब आदमी को मूल भूत जरूरते हैं वो रोटी कपड़ा और मकान है और रोटी कपड़ा और मकान की जब खटम हो जागी तो आदमी ना तो पुरशार्थ करेगा ना प्रमार्श करेगा ना महनत करेगा ना मजदूरी करेगा और निकम्मा हो जाएगा उसको नेट फिरीद देदो वो सार दिन टेलिविजन पर वो देखता रहेगा वीडियो और वो और फेस्बुक पर करता रहेगा और खाने गुरुप्ती मिल जाएगी लेकिन ये इसकी परिणती ही होगी कि एक समय ऐसा आएगा कि निकम्मों की फोर्स तीयार जाएगी अच्छिए धी जो दावा कर लही है कि हमने पूरी पूरी शीटे चितेंगे तरह देखें दोकी देश में कड़ा मुकाव्ला है कड़ा मुकावला है एंडिये का इंडिया गठवंदन का और जहां में टू में इलक्षन है वहां पर कंडिडेट का चुनाव है और जनता इसका फैसला करेगी यहने अब की बार पार्टियों के तो निशान निशान है जो जनता है वो अपने अपने तरीके से अंडर करण्ट सुनाव को चला रही है अब यह विशय नहीं रह गया है कि फला नेता आयार उसने बाशन दे जियार उसे लोग भाउक हो गए तो को सोचल मीडिया इतना एक्टिवेट है कि लोगों को पूरे देश और दुनिया की खबरे पता लग जाती है लोग पहले डिपेंड करते थे एक्टिवी पर अखबार पर आ तो उसके आत्म मोबाईल है उसी से सारी देश दुनिया की जानकारी होती है उनके अपनी समश्याव की जानकारी होती है लोगों का राजनेता हो से मोबंग लोग यह जो हलाथ है यह खतरना तो कैसे शुतरशुकता है यह मोबंग अच्छे लोग राजनेता लू काम करें लेकिन लोग भी अपना फर्रज अदा करें जहां अधिकार की बात है हों करता दू हुआ है.. के वार पिल्म है उसको कहा तक बाते हैं मुकाबला है यह निबावर का मुकाबला है विवाने चल्खेदादरी के जो कंडिएट हैं तो उनके बारे में यहां भी रावदान सिंग और जोदरी धरंबीर शिंग का ब्राबर का मुकाबला है तो द्रमबीर सिंग को गाओं में लोग घुष्णा नहीं देते किसान नहीं देते जो उनीक जाती के जो लोग है जाट सुमता ऐसे तो मुकावला कैसे गर पाई तो फिर यह मान लें हम कि देखे मुकावला तो दोनों ही कंडिरेट का है जैसा मैंने आकलन किया है लेकिन रावदान सिंग विदायक थो रहे लेकित सांसदनी वहले हैं तो रावदान सिंग की कारिये शेली और घ्वार जो है उस पर डिपेंड करता है यो कितना लोगों को अपरोच कर पाते हैं वो सर्फ यादव रादरी तक फशे रहते या चटीज विरादरी के LIVE की लोगों को मिलते हैं अपना एजेंडा लोगों को बताते हैं फर्क बताएंगे कि मैं तो धरंबीर सिंग के मुकाबले में इस तरीके से मैं आप लोगों के दुख सुख में साथ जी रहूँगा जैसे एस वाईल नहर का एक विशह है उस पर भी चोधरी रावदान सिंग को अपना सपस् मैं यह राष्टिन उचेतना मन्स के मादम से मांग करूँगा कि वो भी अपना वर्षन रखेंगे कि अकल को वो सांसर बनते हैं तो क्या वो इस बिवानी दादरी और मेंद्रगर्ड और इस इलाके को जो मूलभूत जरूरत है पानी कि वो किवल किसानों के लिए निए बन पादेना जिए फिर उसे लिखा जा रहा है जिमानी के अंदर जिसे रावदान से को टिकट में लिए गी तो यह जो किर्ण चोदरी जी चुल्ड की है जुर्टी चोदरी जी उसको भी टिकर संभावाती कि हम टिकर लेंगे उनको आपके बार टिकर नहीं मिली है क्या लगत प्रासकर उन लोगों का जीवन जो पार्टियों से बनेवे लोग है सामाजिक शरोका रखने वाले लोग किसी जायद को और ना जायद बात को अलग अलग कह सकते हैं यह जो पार्टी संग्ठन से बनेवे लोग है अचा उस फोर्मर एमपी सुरूती चोदरी है चा करन है अनुशान संसमीती है और है तो ऐसे थोड़ी होता है कि जब तक उनको कुछ मिले तो ठीक और दूसरे को मौका मिले तो गलत ऐसा नहीं चाहते हैं मतलर चुनाव में इस आप ईवी यह मुचीन के समत्र में है या या फेल्ट पर के समत्र में है देखिए यह जो विशा है यह सुप्रिम कोट तक जा चुका है सुप्रिम कोट और इंडिया ने इस बात को अटेस्ट किया है कि एवी एम में गड़बडी नहीं को जो विवी पैट करके ना एक परची है उसको अगर मतदाता चेक करता है मैं अपनी वोट डालता हूं और उस परची में टेली कर लेत चाहिए शिक्षाओं के बोर्ड अलग-अलग संस्थाएं बंद करके एक जैसी परथम क्लास से लेकर और एग ही पत्ठे करम होना चाहिए एक ही मापधंड होना चाहिए यह जो फरुक है यह मून्हीustन रूप से समाज में गरीब और अमीर का फर्क पैदा करता है वो की शिक्षा के लीए ठीक नहीं है पत्ठे करम पर ब्रापर नीए हो एक सर्फ एक हो परिवर्टन प्रकर्ति का नियम है और परिवर्टन निश्चत रूप से होगा नए लोगों को मुखा मिलना चाहिए राश्टिक नहुचितना लोग सुबाचुनाव में किसको सपोट कर लिए हम गतिकत रूप से देखते हैं कि किस चत्र में कौन कंडिडेट उप्युक्त है कौन समाधित की बात को सुन सकता है कौन हम कल को बनने के बाद राश्टिर उचेतना मन्स के माध्यम से समाध की बातें उठाते रहे है और जैसे मैंने आप से निवदन किया आजय सवयल का इमुद्दा है मालू वो बिभाने से शुरू होता है तो विशागत नदियां बहत है इसमें कोट कोई कानून भी है राजनीती भी है सरोकार भी है जनता समझ लेगी इस बात को कि हमें यह सवाल खड़ा करना है नेता भी समझ लेगा तो ये थी हमारे साथ जन निता वीजे सौमानी जो अखिल भारती संयोजक है राष्ट ये नवचेतना संख्टन के और सौमाने सिक्सन संस्थान के चेर्मन भी है तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कोमडने सेक्सिन में अपनी राईजरू दे धन्यवाद नमस्कार में बे झाल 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 झाल